हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। अभी मैंने एक notification का वीडियो बनाया था झारखंड चौकीदार का। साहिबगंज जिले के ये भर्ती निकल करके आई है। notification की सारी जानकारियाँ, कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं, क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई, वो सारा कुछ मैंने आपको बताया हुआ है notification में। और उस वीडियो को आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। ये टोटल सीट जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं 315 सीट है। जनरल के लिए 165 है, अनुसूचित जनजाति के लिए 143 है, अनुसूचित जाति के लिए कोई सीट नहीं है, अति पिछड़ा वर्ग के लिए 7 सीट रखी गई है, पिछड़ा वर्ग के लिए कोई सीट नहीं है। क्लास टेंथ पास आउट कोई भी कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। और जनरली ये झारखंड चौकीदार के बारे में क्या-क्या है वो सारा कुछ मैंने notification में बनाया हुआ है, बताया हुआ है। एज की बात करेंगे तो 18 से लेकर के 35 साल तक जनरल कैंडिडेट है। अगर ओबीसी की बात करेंगे तो 18 से 37 वर्ष, महिलाओं की बात करेंगे तो 18 से 38 वर्ष, और अगर अनुसूचित जाति जनजाति के लिए बात करेंगे तो 18 से 40 वर्ष तक आवेदन कर सकते हैं। एज की जो कट ऑफ होगा वो 2 जनवरी 2023 है। मैंने सारा कुछ notification में बनाया हुआ है। एजुकेशन की बात करेंगे तो minimum class tenth pass out candidate होना चाहिए। हाइट वगैरह की बात करेंगे तो 160 सेंटीमीटर जनरली ये हाइट मांगा गया है। ओबीसी के लिए भी 160 सेंटीमीटर है। अगर अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति में है तो 155 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। जनरली इतना सबका होता है। महिलाओं के लिए 148 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए, ये ध्यान दीजिएगा। अगर आप इस हाइट को और जो एलिजिबिलिटी मांगी गई वो सारा कुछ अगर पूरा करते हैं और अगर आपका दौड़ अच्छा है, एक मील की दौड़ अगर आप 5 मिनट में कंप्लीट कर लेते हैं तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भर सकते हैं। फॉर्म भरने का एक एक स्टेप में मैं आपको, आपको दिखा देता हूँ कैसे कैसे फॉर्म को भरेंगे। उसके लिए सबसे पहले ना आप notification को Download कर लीजिएगा। notification Download कीजिएगा ना तो आप जिस ब्लॉक में रहने वाले हैं, जैसे साहिबगंज जिले के लोग ही इस फॉर्म को भर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो साहिबगंज जिले में जैसे जो भी ब्लॉक आता है, जैसे ये बरहेट ब्लॉक हो गया, उसके बाद अगर मैं बात करूं उधवा ब्लॉक है, देखिए सब ब्लॉक में सीट है। जैसे बरहेट में 68 सीट पे भर्ती निकाली गई है, उसी तरीके से यहाँ पर उधवा ब्लॉक में 18 सीट पे भर्ती निकाली गई। तो आप notification में ज़रूर देख लीजिएगा कि आपके ब्लॉक का नाम हो, साथ ही साथ आपके गांव का भी नाम होना चाहिए notification में। जैसे यहाँ पर देखिए ये बरहेट ब्लॉक है, बरहेट ब्लॉक में अगर आप ग्राम, ग्राम का नाम देखेंगे तो यहाँ पर देखिए चंद्र, चंद्र ढीपा, गोड़ाफुली, जरी बेड़ो, जोकाजरी, ये इस तरीके से जितना भी नाम है, जैसे कपास बेड़ा, कटर भीटा, केसाफुली, अब सब ये गांव का नाम आपका दिया हुआ। अगर आपके गांव का नाम यहाँ पर दिख रहा होगा तभी आप अप्लाई करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। गांव का नाम देख लीजिएगा, जैसे खुटोना है गांव, तो डुमरिया गांव है, पेटखासा गांव है, दरियापुर है, बस्ता डी है, ये सब गांव जो भी हो तभी आप अप्लाई करेंगे। अब फॉर्म भरना कैसे है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा।
आ, ये फॉर्म है, इस फॉर्म का मैंने लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या मेरे टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये फॉर्म आपको मिल जाएगा वहाँ से। ऑफलाइन फॉर्म भरना है, उससे पहले आप एक डीडी बनवा ले बैंक में जा कर के। डीडी किसके नाम से बनेगी, दो सौ रुपये का जनरल में और ओबीसी को डीडी बनवाना है, एससी एसटी को सौ रुपये का डीडी बनवाना है। अगर आप बैंक में जा रहे हैं तो डीडी बनवाइए, डीडी किसके नाम से बनेगा वो मैं आगे आपको बता दूंगा। या फिर अगर आप पोस्ट ऑफिस में जा रहे हैं तो पोस्ट ऑफिस में आ, ये पोस्टल ऑर्डर बनवाते हैं, इसको पोस्टल ऑर्डर कहते हैं, देखे होंगे। ये आपको दो सौ रुपये का, सौ रुपये का, वही जो भी है, अगर ओबीसी जनरल में है तो दो सौ रुपये और एससी एसटी को सौ रुपये का ये बनवाना होगा। किसके नाम से बनेगा वो सब कुछ मैं आगे बता दूंगा। ये फॉर्म है, फॉर्म भरने के लिए देखिए गृह जिले का नाम सबसे पहले पूछ रहा है, तो आपका गृह जिला यहाँ पर साहेबगंज होगा, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है, साहेबगंज। उसके बाद ब्लॉक का नाम यहाँ पर पूछ रहा है, तो देखिए जैसे मैं बरहेट ब्लॉक का अगर मान लीजिए मैं निवासी हूँ तो ये ब्लॉक हो गया, अंचल का नाम होता है ब्लॉक, ठीक है, तो ये यहाँ पर बरहेट लिख देते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये बरहेट ब्लॉक हो गया। उसके बाद क्या पूछ रहा, आवेदित बीट क्षेत्र का नाम पूछ रहा। अब यहाँ पर देखिए बीट क्षेत्र का नाम आपको पूछा जा रहा है, जैसे ये बीट है, रिक्त बीट ग्राम का नाम, रिक्त बी, बी, बीट के साथ संलग्न ग्रामों का नाम, तो ये बीट जो क्षेत्र है, ये बीट क्षेत्र आपको ये वाला बताना है, ये ये ध्यान दीजिएगा, ये बीट क्षेत्र है, ठीक है, इसी बीट क्षेत्र को आपको बताना है। तो जैसे बरहेट ब्लॉक में मेरा चंद्र ढीपा है, जैसे पहले मैं गांव देख लेता हूं, जैसे मैं आवेदन करूंगा लिट्टी पाड़ा के लिए, ठीक है, जैसे मैं लिट्टी पाड़ा गांव के लिए आवेदन कर रहा हूं, तो लिट्टी पाड़ा जो मेरा गांव है वो बीट, रिक्त बीट ये वाला है, चंद्र ढीपा के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा चंद्र चंद्र ढीपा, ठीक है। उसके बाद बीट संख्या देखिए पूछ रहा है, तो यहाँ पर देखिए बीट संख्या है लिट्टी पाड़ा में, ये बीट संख्या क्या है, zero one slash zero one, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा zero one slash zero one. उसके बाद ग्राम का नाम यहाँ पर पूछ रहा है, तो जैसे मैं लिट्टी पाड़ा है तो यहाँ पर मैं इसको लिख देता हूँ लिट्टी पाड़ा, ये ग्राम हो गया। अब ये इस तरीके से आपको भर लेना, कोई कंफ्यूजन होगा तो आप हमसे पूछ सकते हैं, मैं बता दूंगा। उसके बाद आवेदित पद का नाम यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, चौकीदार है, अभ्यर्थी का नाम बड़े अक्षरों में लिखना है, हिंदी में जो भी आपका नाम हो वो आप अपना नाम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, जैसे मैं अपना यहाँ पर लिख लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर अंग्रेजी में आपको लिखना है, तो अंग्रेजी में सब कुछ कैपिटल लेटर में लिखिएगा। उसके बाद देखिए पिता या पति का नाम, अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आप अपने पति का नाम डाल सकते हैं, लड़कियां अगर नहीं है तो पिता का नाम डालिए, यहाँ पर पिता में टिक कर दीजिएगा। हिंदी में जो भी होगा वो आप यहाँ पर अपने पिताजी का नाम लिख सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले ऊपर में हिंदी में आपको लिखना है जो भी है, उसके बाद इंग्लिश में नीचे आप लिख दीजिए। ये मैं केवल आपको दिखाने के लिए भर रहा हूँ। जन्म तिथि देखिएगा 18 से लेकर के 35 वर्ष जनरल में है, तो यहाँ पर जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर अंकों में लिखना है, जैसे यहाँ पर जैसे मैं चार नौ दो हज़ार है तो मैं यहाँ पर अपना लिख देता हूँ। उसके बाद शब्दों में तो यहाँ पर आपको लिखना है चार और सितंबर, सॉरी चार सितंबर 2000, ठीक है। इस तरीके से मैं यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद आपको कैलकुलेट करना है 2 जनवरी 2023। तो दो आप अपने कैलकुलेटर निकाल लीजिएगा मोबाइल में, में यहाँ पर देखिए आपको एज करके दिख जाएगा, इस एज वाले ऑप्शन पे चले जाइएगा और एज वाले ऑप्शन पे चले जाइएगा। एज में आपको जाना है डेट ऑफ बर्थ। सबसे पहले अगर आप ऊपर में देख रहे होंगे तो डेट ऑफ बर्थ आपको अपना डालना। तो जैसे मेरा डेट ऑफ बर्थ है चार नौ दो हज़ार, तो मैं यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ देखिए सेट कर लेता हूँ। ध्यान दीजिएगा, सब कुछ मैं बता दे रहा हूँ। और इस, यहाँ पर जैसे मैंने सेट कर लिया चार नौ दो हज़ार। उसके बाद यहाँ पर कब का डेट पूछा है, दो जनवरी दो हज़ार तीन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ध्यान दीजिएगा, मैं इसको दो जनवरी दो हज़ार तेईस कर दे रहा हूँ, ठीक है। दो जनवरी दो हज़ार तेईस पूछा है तो अब ओके करता हूँ। उसके बाद कितना मेरे को बता रहा है, बाईस साल तीन महीना उनतीस दिन। तो यहाँ पर बाईस वर्ष हो गया, उसके बाद तीन महीना उनतीस दिन, ये मेरा पूरा फाइनल कैलकुलेट होकर के यहाँ पर आ गया। अब उसके बाद आवेदक का जनजातीय या क्षेत्रीय भाषा दोनों में से कोई एक देना है। तो अगर आप जनजातीय भाषा लेते हैं तो संथाली या मालतो में से कोई एक देना है। अगर आप क्षेत्रीय भाषा लेते हैं तो खोरठा, बंगला, उर्दू, अंगिका में से लेना है। तो यहाँ पर मैं क्षेत्रीय भाषा लेता हूँ तो क्षेत्रीय पर टिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं लिख देता हूँ खोरठा, ठीक है। ये कोई एक आपको ले लेना है। अभ्यर्थी का अस्थायी पता, यहाँ पर अब ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा आगे मैं बढ़ा लेता हूँ। अभ्यर्थी का अस्थायी पता में देखिएगा, जो भी आपका ग्राम हो, जैसे यहाँ पर ग्राम आपने जो भी लिखा है वही आपको देना है अस्थायी पता में, ठीक है। पोस्ट आपका जो भी हो वो भी वही आपको देना है। ये सब चीज़ें ध्यान दीजिएगा। अंचल का नाम आपने यहाँ पर ऊपर में भरा था, अंचल का नाम जैसे बरहेट, तो यहाँ पर आपको अंचल बरहेट जो भी आपका ब्लॉक हो वो डालिए। पंचायत जो भी हो आप अपना डालेंगे। थाने का नाम जो भी होगा डाल दीजिएगा। जिले का नाम जो भी होगा, ये सब चीज़ें आपको अपने हिसाब से डाल लेनी है। पता कर लीजिएगा क्या क्या जिला वगैरह है। पिन कोड जो भी होगा आपका वो भर लीजिएगा। अपना मोबाइल नंबर आप अपना यहाँ पर डालिएगा, पूरा मोबाइल नंबर डालिएगा, क्योंकि इसी पे आपका जो भी है क्या बोलते हैं, एडमिट कार्ड वगैरह से रिलेटेड जो भी जानकारियाँ होंगी मोबाइल पे दिया जाएगा। ईमेल आईडी यदि है तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान से डाल दीजिएगा, ठीक है। अगर हो सके तो ईमेल आईडी कैपिटल लेटर में ही डाल दीजिए, क्योंकि जनरली ईमेल आईडी तो होता है स्मॉल में, लेकिन हम लोग यहाँ पर कैपिटल में डाल देते हैं क्योंकि कोई कन्फ्यूजन ना हो। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक फ़ोटो आपको अपलोड करना है, और ये चिपकाना है, सॉरी, ये फ़ोटो आपका क्रॉस साइन होना चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड। तो जो भी आपका हो यहाँ पर इस तरीके से अपना फ़ोटो चिपका करके आधा फॉर्म पे आधा ऐसे साइन कर लीजिएगा। पत्राचार का पता जहाँ पर अभी आप रह रहे हैं, अगर आप चाहें तो ये दोनों एड्रेस सेम है तो सेम भर सकते हैं, या फिर अगर आप जहाँ पर अभी रह रहे हैं वहाँ पर अगर आपको मंगाना है तो ये पत्राचार का पता आपको भरना पड़ेगा। ये फॉर्म वन कंप्लीट हो गया। उसके बाद एक फॉर्म और है आठ नंबर, यहाँ पर देखिए कॉलम है, शरीर पर कोई भी दो निशान, तो जैसे अगर आपका दाएँ हाथ पे कटा है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं दाएँ हाथ पर कटा, ठीक है। उसके बाद एक और है तो वो भी लिख दीजिएगा। शैक्षणिक योग्यता देखिए जनरली ये मैट्रिक पास है तो आपका मैट्रिक भर दीजिएगा। जो भी बोर्ड है बोर्ड का नाम यहाँ पर लिख दीजिए, जैक रांची है या जो भी बोर्ड है। उत्तीर्णता का वर्ष यहाँ पर जो भी है आपका वो लिख दीजिए। प्राप्तांक कितना आपका नंबर आया था, तो जैसे जो भी है। उसके बाद जो भी आपका परसेंटेज बना हो, परसेंटेज सेवेंटी एट्टी जो भी है, मैं आपको केवल दिखाने के लिए भर दे रहा हूँ, परसेंटेज आपको डाल देना है। अगर आपका इंटरमीडिएट है तो वो भी डाल सकते, नहीं है तो छोड़ दीजिए। अभ्यर्थी के जाति का श्रेणी, अगर देखिए आप जनरल में हैं तो अनारक्षित हैं तो यहाँ पर आपको साफ लिख देना है अनारक्षित, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद उपजाति अगर आपका कुछ है, जैसे जनरल में क्या है, भूमिहार है तो भूमिहार लिख दीजिए, या फिर अगर आप मान लीजिए ओबीसी में आते हैं, अनुसूचित जाति में आते हैं तो अपनी अनुसूचित जाति लिखिए, और उपजाति में जो भी आपका कास्ट है हो यादव, जो भी हो आप अपना लिख दीजिएगा। आवासीय प्रमाण पत्र संख्या तो आपके पास रेसिडेंशियल बहुत ज़रूरी है और वो भी उसी जगह का होना चाहिए जहाँ से आप फॉर्म डाल रहे हैं। तो आवासीय का नंबर जैसे आप सभी देखेंगे जे एच आर सी होता है या फिर एक एल आर सी ओ होता है, वो जिस साल का भी बना हो वो सब कुछ चल जाएगा। यहाँ पर आप अपना नंबर डाल दीजिए। निर्गत तिथि आवासीय का इशू डेट यहाँ पर पूछता है तो वो आपको यहाँ पर डाल देना है आपका। उसके बाद यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र संख्या, अगर आप जनरल में अप्लाई कर रहे हैं तो ये आपको नहीं देना है, आप इसको कट कर सकते हैं या छोड़ भी सकते हैं। अगर आप ओबीसी एससी एसटी से हैं तो इसका नंबर आपको कास्ट सर्टिफिकेट का देना पड़ेगा। परीक्षा शुल्क, पोस्टल ऑर्डर या बैंक ड्राफ्ट संख्या, देखिए अब आपको मैं बता देता हूँ। अब मान लीजिए आप बैंक में गए हैं तो आपको बैंक में जाना है और बैंक में जा कर के बोलना है कि मेरे को दो सौ रुपये का आपको पोस्टल ऑर्डर बनाना। notification यहाँ पर अगर आप पढ़िएगा तो आपसे देखिए बताया गया है कि परीक्षा शुल्क के रूप में आपको दो सौ रुपये और सौ रुपये एस सी एस टी के लिए पोस्टल ऑर्डर या बैंक ड्राफ्ट। तो ये बैंक ड्राफ्ट है जिसको हम लोग डी डी भी कहते हैं, ठीक है। अब ये किसके नाम से बनेगा वो भी यहाँ पर आपको देख लेना है, जो उपायुक्त साहेबगंज के पद के नाम से होगा, ठीक है। मतलब डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर साहेबगंज के नाम से आपको डीडी बनवाना होगा। वो डीडी आप अपना देख लीजिएगा ध्यान से, यहाँ पर आप डीडी बनाइएगा। अब ये देखिए डीडी का जो नंबर अगर मांगा गया है ना तो ये ध्यान दीजिएगा, डीडी का नंबर जो होता है ना ये वाला होता है, शुरू का ही डिजिट होता है। यहाँ पर आपको बहुत सारा नंबर नीचे में देखने को मिलेगा, ये सब नंबर नहीं होता, जो शुरू का ओ, ओ डिजिट होता है कॉमा के अंदर, यही नंबर आपको यहाँ पर डालना है। तो यहाँ पर जैसे मैं डाल देता हूँ five nine six two zero three। अब जिस डेट को आपको डीडी बना, यहाँ पर देखिए डेट होगा, तो यहाँ पर जैसे मैं एक जनवरी 2023 को बनवाया हो तो वो डाल दिया। अब अगर आप पोस्ट ऑफिस में गए हैं, पोस्टल ऑर्डर बनवाए हैं, तो यहाँ पर देखिए पेटू में रहेगा और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर साहेबगंज। उसके बाद यहाँ पर आपको सारा नंबर वगैरह मिल जाएगा, वही नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है, जिस डेट में बना है वो डाल दीजिएगा। कार्यानुभव प्रमाण पत्र यहाँ पर देखिए, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, अगर आप चौकीदार का काम किए हुए तो वो आपको बताना होगा, अगर नहीं है तो आप इसको छोड़ दीजिएगा। उसके बाद माननीय उच्च न्यायालय के न्यायाधीश से आच्छादित अभ्यर्थी द्वारा उम्र संबंधित छूट अगर आपको चाहिए, एज में कोई छूट वगैरह चाहिए तो वो आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पर डालना होगा, अगर नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हैं। घोषणा, मैं यहाँ पर आप अपना नाम डालिए, जो भी आपका नाम है, जिस नाम से आपने फॉर्म भरा है वो डाल दीजिए। ऊपर दिए गए सभी सूचनाएं मेरी जानकारी में सही हैं, ये सब कुछ सही है। आवेदक का हस्ताक्षर में जो आपने फॉर्म भरते समय जैसे फ़ोटो पे क्रॉस साइन आपने किया था, ये वाला साइन, यही साइन आपको यहाँ पर भी कर लेना है। ये ध्यान दीजिएगा, ये गड़बड़ी नहीं कीजिएगा। ये साइन करने के बाद यहाँ पर तिथि, जिस डेट को आप फॉर्म भेज रहे हैं उस डेट को यहाँ पर डाल दीजिए। जैसे यहाँ पर मैं चौदह तारीख को भेजूँगा तो मैं उसका डेट डाल देता हूँ। स्थान में आप साहिबगंज है या साहिबगंज लिख दीजिए, आप अपने गांव का नाम या जो भी है वो आप अपना लिख सकते हैं। लिखने उखने के बाद ये सारे चीज़ें आप अपना डॉक्यूमेंट, आप देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए शैक्षणिक अंक पत्र मतलब टेंथ का मार्कशीट हो जाएगा या प्रमाण पत्र है तो वो भी लगाइए। स्व अभिप्रमाणित प्रति मतलब जीरोक्स करा करके उस पर अपना सिग्नेचर कर लीजिएगा, सेल्फ अटेस्टेड करके आप अपना सिग्नेचर कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, आरक्षण के दावा हेतु सक्षम आवासीय हो गया, जाति प्रमाण पत्र हो गया, अगर एक्सपीरियंस है तो वो डालिएगा, या जन्म तिथि है तो बर्थ सर्टिफिकेट वो भी डालिए, और अगर एक्सपीरियंस है तो सब कुछ डाल डूल करके, अगर स्पोर्ट्स कोटा से है तो वो भी डालिए। और सब पे अपना साइन करने के बाद ये सारा डॉक्यूमेंट को मोड़ करके एक लिफाफा ले लीजिएगा, उस लिफाफा के अंदर में ये सारे डॉक्यूमेंट और ये फॉर्म सब कुछ डाल दीजिएगा, और ये डीडी वगैरह जो भी है ये सारा कुछ डालिएगा। डालने के बाद इसके ऊपर जो एड्रेस होगा ना वो आप अपने यहाँ पर देखिए एड्रेस बताया गया है, स्पीड पोस्ट के माध्यम से या फिर नॉर्मल पोस्ट के माध्यम से यहाँ पर आपको भेजना है। देखिए प्रभारी पदाधिकारी जिला सामान्य शाखा उपायुक्त कार्यालय साहेबगंज, ये पिन कोड है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देख लीजिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, जैसे प्रभारी पदाधिकारी, ध्यान देते रहिएगा। अब उसके बाद जिला सामान्य शाखा, ठीक है, उसके बाद उपायुक्त कार्यालय साहेबगंज, ठीक है, इस तरीके से डाल दीजिए। यहाँ पर पिन कोड लिख दीजिएगा eight one six one zero nine. ये लिखने के बाद आप इस एड्रेस पे भेजिएगा, और यहाँ पर आपको अपना एड्रेस, अपना नाम लिख लेना है, क्योंकि अगर कई बार नहीं जा पाता है तो आपके पास वो रिटर्न आ जाएगा। इस तरीके से आप अपना मोबाइल नंबर, एड्रेस पूरा लिख लीजिएगा और यहाँ पर टू कर दीजिएगा, और इसको आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से या नॉर्मल पोस्ट के माध्यम से ये डीडी इसके अंदर ज़रूर डालिए, ये फॉर्म दोनों डालिए। उसके बाद जो भी डॉक्यूमेंट है वो सारे डॉक्यूमेंट को इसके अंदर आपको डालना है। ये सब सारी चीज़ें ध्यान दीजिएगा। ये डीडी हो गया, ये हो गया, ये सारा कुछ मैं इसके अंदर देखिए डाल देता हूँ। उसके साथ साथ आप इसमें दो ठो फोटो भी डाल दीजिए, आप अपना पर्सनल दो फोटो इसके साथ में डाल दीजिएगा।
उसके साथ सारा डॉक्यूमेंट अगर आपने डाल दिया है, टेंथ का मार्कशीट, जातीय, आवासीय और स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट, सब कुछ अगर डाल दिया है, डालने के बाद आप चाहें तो इस ऑफिस में जा कर के जमा भी कर सकते हैं। अगर आप दूर रहते हैं तो आप इस ऑफिस में एड्रेस पे भेज भी सकते हैं स्पीड पोस्ट के माध्यम से। कोई प्रॉब्लम हो, कोई कन्फ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की एक और भी वीडियो आपको देखने को मिलेगी। अगले फिर किसी नए वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।